Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए shiv shakti की तरफ से आपके लिए क्या अर्जेंट guidance आ रही है ये बात जानेंगे। तो देख लेते हैं reading में क्या आता है। आप सभी को इस reading का काफ़ी इंतज़ार था, तो आज मैं ये reading लेकर आई हूँ। तो शुरू करने से पहले बता दूं कि ये टाइमलेस प्रेडिक्शन है, जब भी यहाँ तक पहुँचें आराम से देखें, आपको बहुत सारी guidance मिलने वाली है इस प्रेडिक्शन में। एंड अगर आपको अपने लिए personal reading book कराना है तो इसका भी Option है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप मुझको डीएम कर सकते हैं। प्राइजेस और डिटेल्स सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन मेंशन है, तो अच्छे से पढ़कर तभी कांटेक्ट करना। चलो अब देखते हैं आपके लिए क्या अर्जेंट guidance आ रही है shiv shakti की तरफ से। डेथ, पहला कार्ड है डेथ, एम्परर, जजमेंट। तीनों मेजर अरकाना से कार्ड्स आ गए अब तक। Magician again major arcana and king of pentacles. Okay, five of pentacles, king of swords, queen of pentacles, king of swords and the hanged man. यहाँ से द हेरोफेंट का कार्ड है। ये कार्ड वैसे तो मैरिज कार्ड होता है, लेकिन ये कार्ड हमें ये भी बताता है कि आपको अपने जो भी आपके गुरु हैं या आपके बड़े हैं वो उनकी रिस्पेक्ट करते रहें, और करना भी चाहिए क्योंकि वो आपके बड़े हैं। और मैरिज की वाइब भी दे रहा है ये, मैरिज कार्ड भी है। और यस, तो ओवरऑल अगर हेरोफेंट कार्ड हमें मिला है तो ये बहुत अच्छा और बहुत पॉजिटिव कार्ड है और आपको लगता है बहुत जल्दी बहुत तरक्कियाँ मिलने वाली है। That is why ये कार्ड यहाँ पर है। देखो, अगर आप अपने लाइफ में फाइनेंशियल इश्यूज़ देख रहे हैं काफ़ी टाइम से, तो shiv shakti की तरफ से एक मैसेज है कि ये बहुत जल्दी इसका एंड होने वाला है, डेथ होने वाली है इस Situation की, और आप फिर एक नए सिचुए एक एक नए फेज़ में एंटर करेंगे। तो जो भी परेशानियाँ, दिक्कतें आप फेस कर रहे हो ये बहुत जल्दी ख़त्म होगी, ठीक है। और एक चीज़ और है कि अगर आप बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम फेस कर रहे हो स्पीड में, बहुत एक के बाद एक दूसरी कोई नई प्रॉब्लम आ जाती है, तो गाइज़ don't worry, ये Situation है जो प्रॉब्लम जितनी जल्दी जल्दी आपके सामने आ रही है उतनी जल्दी आप उन्हें सॉल्व कर रहे हो, और ये चीज़ आपको एक एम्परर बना रही है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये जितनी भी ऑड सिचुएशंस हैं ये आप ही को एक अच्छे वर्जन में मोल्ड कर रही है, ठीक है। तो इसीलिए ना इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप एक, हर एक दिन एक नई तरीके से आपकी सोच आती है, बदल रही है आपकी सोच, बहुत अच्छी होती जा रही है और आप बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी बन रहे हो। ओके, जजमेंट में देखो यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। यहाँ पे मुझे एक चीज़ और है, आपकी मनी से रिलेटेड मैसेज तो है ही, लेकिन अगर आप लोग कंसीव करने की कोशिश कर रहे हो ना, यहाँ पे जितने भी लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, मुझे लगता है कि डिवाइन आपको blessing दे सकते हैं, shiv shakti आपको blessing दे रहे हैं, ठीक है। और दूसरा, आप अगर यहाँ पर फीमेल हैं, ठीक है, जो इस वीडियो को देख रही हैं, आ, आपके लाइफ में जितने भी पर्सनल इश्यूज चल रहे हैं वो रिजॉल्व होने वाले हैं। आपको बहुत जल्दी जजमेंट मिलने वाली है यहाँ पर, ठीक है। जजमेंट मिलने का जो टाइम है वो बहुत पास आ गया है और इस जजमेंट में आपको बहुत सारा अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी मिलेगी, तो आपका वेट पूरा होगा। दूसरा गाइज, आप अगर लाइफ में और ज़्यादा अचीवमेंट्स चाहते हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो अभी भी चीज़ों को, तो please behave like a magician. आपको अपने काम करते करते ऐसा भी फील करना है कि सारी चीज़ें जो हैं आपके फेवर में आ रही है, आपके टारगेट से रिलेटेड, और आप बहुत अच्छा, आप अच्छे से मैनिफेस्ट कर रहे हो, अच्छे से काम कर रहे हो और जो रिज़ल्ट आपको चाहिए ना उसको विजुअलाइज करना शुरू कर दो, सो that वो चीज़ आपको बहुत जल्दी मिल जाएगी। एक मैसेज ये भी है आपके लिए। दूसरा, अगर यहाँ पर फिर से एक और मैसेज है, अगर आप डिले देख रहे हो, ये सबके लिए है, मेल फीमेल सबके लिए वाला मैसेज है। बहुत ज़्यादा डिले है, आपके पैसे रुके हुए हैं कहीं या आपके काम नहीं बन रहे हैं, तो don't worry, king of pentacles का कार्ड है यहाँ पर। बहुत जल्दी आपके सारे रुके हुए काम बन जाएंगे और प्रॉब्लम्स जितनी फेस कर रहे हो वो सब ख़त्म हो जाएगी। आज से ही ये सोचो कि इस Situation की डेथ होने वाली है और जल्दी आप एक नए अच्छे फेज़ में एंटर करने वाले हो जहाँ पर आपके पास enough time, enough money, life में अच्छा बैलेंस और हैप्पीनेस होगी, ठीक है। और यहाँ से हेरोफेंट का कार्ड है तो मुझे लगता है, चलो एक चीज़ और मैं आपको बता देती हूँ कैसे ये मैरिज वाला मैसेज आप लोगों के लिए हो सकता है। अगर आपको बहुत सारे मैरिज से रिलेटेड वीडियोस या मैरिज से रिलेटेड चीज़ें दिख रही हैं, it means आप उस चीज़ को अट्रैक्ट कर रहे हो। ऑलरेडी मैरिड हो, प्रॉब्लम चल रही है लाइफ में, तो वो भी रिजॉल्व हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी, ठीक है। और देखते हैं क्या आता है आपके लिए shiv shakti की तरफ से। रिलीज़ कर दो सारी नेगेटिविटी, सारी टेंशन आप बिल्कुल रिलीज़ कर दो, ठीक है। क्योंकि जितना नेगेटिविटी में जियोगे अपने आप को विक्टिम बनाओगे, तो इस चीज़ को रिलीज़ कर दो आप। टेंशन फ्री होकर जीना शुरू कर दो कि आपकी ज़िंदगी जिसने लिखी है वो बहुत ही बेहतरीन लिखी है और ये जो अनवांटेड हैपनिंग, ये जो हो रहा है आपके साथ, ये भगवान का एक प्लान है आपके लिए। तो ट्रस्ट जितना करोगे उतना टेंशन फ्री रहोगे।
जो डेस्टिनी में है वो तो मिलेगा ही आपको, बिल्कुल मिलेगा। Oh my God, आपकी डेस्टिनी में आपके सोलमेट हैं, वो ही मिलेंगे। सो डोंट वरी। आप दुनिया को ना माफ़ कर दिया करो। अगर आपको लगता है कि किसी ने आपको हर्ट कर दिया, दिल दुखा दिया, बात मत करो उससे, लेकिन उसको माफ़ कर कर आगे बढ़ जाओ। तो इससे भी आप ये नेगेटिविटी रिलीज़ कर देंगे। फ़िलहाल तो आपकी डेस्टिनी में आपके सोलमेट लिखे हैं और डिवाइन shiv shakti आपकी पूरी मदद कर रहे हैं ताकि अच्छे से रिकवरी हो जाए और आप जितनी जल्दी हो सके अपने डेस्टाइन पार्टनर से मिल जाओ और वो उनके साथ आपकी मैरिज वगैरह, ठीक है, उस इसका आशीर्वाद आपको मिलेगा। तो टेंशन फ्री हो के अच्छे से आप लोग अपने पर्पस को मैनिफेस्ट करो, अपनी लाइफ को मैनिफेस्ट करो, अपने फ्यूचर को मैनिफेस्ट करो। बाकी का जो भी है चीज़ें वो आप डिवाइन पर छोड़ दो, वो अपने आप देख लेंगे कब क्या आपकी लाइफ में सही चीज़ें भेजनी है, कब कौन से लेसन सिखाने हैं, वो खुद ही सब कुछ मैनेज करते हैं ना, तो ट्रस्ट करो उन पर। यहाँ से देखते हैं क्या आने वाला है। लेडी पोर्शिया, डिवाइन ऑर्डर। नए फेज़ में तो आप हंड्रेड परसेंट जा रहे हो। The Maryam, mother Mary, Kuthumbi, Kuthumi, Kuthumi, Diana, and we have holy amethyst. यहाँ से गणेश जी और काली माँ आए हैं एक साथ। वाओ, इन कार्ड्स को भी ले लेते हैं, ठीक है। गणेश जी और काली माँ यहाँ पर आए हैं। चलिए इनको देखते हैं। आ, सबसे पहले ये वाला कार्ड था, लेडी पोर्शिया, डिवाइन ऑर्डर। यहाँ पे बोल रहे हैं do what you feel is right, वही करो जो आपको अच्छा लगता है, जो आपकी इंट्यूशन आपको अलाउ करती है करने के लिए। इम्पॉर्टेंट लेसन इज़ अनफोल्डिंग, यानी कि इस फेज़ की डेथ होकर एक नया इम्पॉर्टेंट लेसन आपके सामने आने वाला है जो कि बहुत अच्छा होगा आपकी हीलिंग पर्पस से, ठीक है। And Mother Mary, love and peace, let go of the need to be right, choose peace, mother healing is possible at time. आपकी हीलिंग बहुत फास्ट हो सकती है क्योंकि मदर मैरी की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। तो आप ना अपने आप को सही साबित करना छोड़ दो, अपनी शांति पर ज़्यादा फोकस करो। अगर सही साबित करना चाहते हो किसी के सामने और वो सही साबित करने में खुद को आपको बहुत, अ, स्ट्रेस मिल रहा है, तो प्लीज़ उसको छोड़ दो, पीस चूज़ करो, क्योंकि मदर हीलिंग आपके लिए बिल्कुल पॉसिबल है। और, अ, मदर हीलिंग, अ, से आप, मुझे लगता है कि आपको पीस मिलेगा। और इसको आपको कैसे आप फील कर सकते हो, जब आप अपने आप को सही साबित करना बंद कर दोगे, क्योंकि डिवाइन के सामने आप ऑलरेडी सही हो। Okay, the Mariam, choose to forgive in order to heal. दूसरों को माफ़ कर दो। यहाँ पे फॉरगिवनेस का कार्ड भी था। Uh, choose to forgive in order to heal, see the light in all, remember the love has no boundaries. ठीक है, लव की कोई बाउंड्री नहीं है, सो प्लीज़ प्यार ही देखो, सबको माफ़ करते चलो। कुथुमी का कार्ड जो है, you already know the answer you seek, आपको ऑलरेडी आंसर पता है, तो ट्रस्ट करो जो आपको पता है, क्योंकि इससे आप अपनी इंट्यूशन को अच्छे से फॉलो कर सकते हो। एंड हॉली एमेथिस्ट आपको बोल रहे हैं मूव बियॉन्ड करंट चैलेंजेस, आप बहुत आगे जाने वाले हो अपने इन करंट चैलेंजेस से, so focus on your desire, जो आपकी डिज़ायर है उस पर अच्छे से फोकस रखिए। एंड डायना आपसे बता रही हैं think about what you desire, अपने डिज़ायर, अपने गोल के बारे में ज़्यादा सोचिए और कि आपको सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, इसी को मैनिफेस्ट कीजिए। ठीक है, लॉर्ड गणेशा का अगर आशीर्वाद है आपके पास तो गाइज़ ये तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि जितने भी ऑब्स्टिकल्स हैं इनके आशीर्वाद से वो ख़त्म हो जाते हैं। और, और ना जिनके पास गणेश जी की blessing होती हैं तो उनको तो सपोर्ट, उनका स्पिरिचुअल सपोर्ट बहुत बढ़ जाता है, और डिवाइन के साथ यानी कि shiv shakti के साथ आपका जो कनेक्शन है वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। अगर गणेश जी की कृपा है तो उनके माँ बाप तक तो आप हमेशा ही पहुंच जाओगे। So don't worry, Ganesh ji हमेशा आपको blessing कर रहे हैं, दे रहे हैं, और आपके कारोबार में भी काफ़ी तरक्की आएगी इनके blessing से। तो हर पूजा से पहले इनका नाम ज़रूर लें, क्योंकि पूजा शुरू होनी ही चाहिए गणेश जी के नाम से। I think आप में से काफ़ी सारे लोग अगर ये बात भूल गए होंगे तो आज मैं आपको याद दिला रही हूँ। अगर आप कोई मैनिफेस्ट भी कर रहे हो, कोई मेडिटेशन भी कर रहे हो, तो सबसे पहले गणेश जी की आज्ञा ले लो, ठीक है। इनको पहले मनाओ, फिर आप ना आगे की पूजा या अपना मेडिटेशन जो भी कर रहे हो फिर स्टार्ट करो, क्योंकि गणेश जी सबके प्यारे हैं, सारे डिवाइन के प्यारे हैं। तो इन, इनको सबसे पहले मनाओगे तो इनकी कृपा से आगे जो आप जिनकी पूजा करने वाले हो या प्रेयर करने वाले हो वो बहुत अच्छे से होगी, ठीक है। तो हमेशा पहले इनको मनाइए, फिर आगे आप पूजा कीजिए या प्रेयर कीजिए या मेडिटेशन कीजिए या जाप कीजिए, जो भी आपको करना है। सो काली माँ आपसे कह रहे हैं facing fear, major spiritual changes are unfolding. बहुत मेजर स्पिरिचुअल चेंजेस आपकी लाइफ में हो रहे हैं। This is your chance to soar. तो आपका जो भी, अम, मेजर जो चेंजेस आ रहे हैं वो आपके सामने आएंगे और अब आपका टाइम है ऊंचाइयों को छूना। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बताई है आपको इस रीडिंग में। तो अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हो लगातार और अगर आप गणेश जी को नहीं मना रहे हो तो प्लीज़ इनको मना कर ही करना पूजा आगे की, फिर देखना आपका मैनिफेस्टेशन बहुत ज़्यादा स्पीड में होगा। और एक ये सही तरीका भी है, हमारे जितने भी बड़े हैं वो भी हमेशा सबसे पहले गणेश जी की पूजा करते हैं और फिर आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट ही गणेश जी से होना चाहिए, तो ये सारे काम फिर ना शुभ हो जाते हैं। Okay, so guys this is your reading. I hope कि आपके साथ ये रीडिंग रेजोनेट हुई हो। सो, बहुत खुशी हुई कि दोनों कार्ड्स यहाँ पर आ गए हैं और हमारे पास जो भी डेस्टिनी में है ना भगवान आपको देंगे। सो डोंट वरी गाइस, ठीक है, पॉजिटिव रहकर आगे बढ़िए। तो अभी के लिए बस इतना ही। Bye bye, take care.